हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से KVS recruitment संबंधित अपडेट देखने को मिलेगा। जैसा कि आपको पूर्व वीडियो में बताया था कि तेरह हज़ार से ज़्यादा वैकेंसीज आई हुई हैं, तो उसी से रिगार्डिंग आपका ये वीडियो है। तो पूरा वीडियो देखिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा vacancy update, job update and board update पाने के लिए। kendriya vidyalaya sangathan ने प्रिंसिपल टीजीटी और पीजीटी पदों के आवेदन की समय सीमा बढ़ा दी है। उम्मीदवार KVS भर्ती 2022 के लिए अब 2 जनवरी 2023 तक अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों को KVS की ऑफिशियल वेबसाइट kvs sangathan dot N I C dot in पर जाना होगा। KVS भर्ती 2022 के लिए आवेदन फॉर्म 5 दिसंबर से भरे जा रहे हैं। पहले इस भर्ती के लिए आवेदन की आखिरी तारीख 26 दिसंबर निर्धारित की गई थी, जिसे बढ़ाकर 2 जनवरी कर दिया गया है। तो ये आपके पास गोल्डन चांस है और तुरंत से अप्लाई कर दीजिएगा अगर आप एलिजिबल हैं, आपके पास एलिजिबिलिटी है इस फॉर्म को अप्लाई करने की और आप KVS विद्यालय में सॉरी के, kendriya vidyalaya sangathan या KVS में आप टीचर बनना चाहते हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। पदों की संख्या तेरह हज़ार चार सौ चार है। योग्यता की बात करें तो किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री होने चाहिए। सीटेट पास होना कंपलसरी है। आवेदन शुल्क की बात करें तो kendriya vidyalaya ने अधिकारियों के अधिकारियों ने अभी तक KVS भर्ती परीक्षा की तारीखों की घोषणा नहीं की है। KVS भर्ती 2022 के लिए सामान्य ओबीसी ईडब्ल्यूएस वर्ग के उम्मीदवारों को एक हज़ार रुपये रजिस्ट्रेशन फीस देना होगा। इसका भुगतान उम्मीदवारों को ऑनलाइन मोड में करना होगा। वहीं एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी वर्ग के उम्मीदवारों को कोई फीस नहीं देना होगा। आयु सीमा की बात करें तो इन पदों के लिए आयु सीमा न्यूनतम 18 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष तय की गई है। आयु में आरक्षण आरक्षित वर्ग के अनुसार ही दिया जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर बात करें KVS के, तो kendriya vidyalaya sangathan की सिलेक्शन प्रोसेस में एक लिखित परीक्षा होगी। यह परीक्षा कंप्यूटर बेस्ड मोड में रहेगी। इसके बाद उम्मीदवारों को skill test, interview round, document verification और मेडिकल टेस्ट देना होगा। उम्मीदवारों को KVS परीक्षा में बैठने के लिए केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा सी टेट पास होना जरूरी है। आवेदन कैसे करना है तो उम्मीदवार KVS की ऑफिशियल वेबसाइट kvs sangathan dot N I C dot in पर जाएं। होम पेज पर रिक्रूटमेंट पर क्लिक करें, परीक्षा चुनें। उम्मीदवार केवल उस वैकेंसी का चयन करें जिसके लिए वे आवेदन करना चाहते हैं। अब KVS भर्ती 2022 ऑनलाइन फॉर्म भरें, जरूरी डॉक्यूमेंट अपलोड करें, आवेदन शुल्क का भुगतान करके सबमिट बटन पर क्लिक कर लें और जो आवेदन किया है आपने उसका प्रिंट आउट लेकर रख लें, जो आपके एग्ज़ाम के समय जो आपका प्रवेश पत्र है उसको निकालने के समय उसका काम आएगा। और जब आपकी सिलेक्शन हो जाएगा तो उस समय वेरिफिकेशन के समय भी उस फॉर्म की आवश्यकता पड़ती है, इसलिए प्रिंट आउट ज़रूर से निकाल लें। तो ये था KVS से संबंधित अपडेट। आपको कैसा लगा अपडेट, आपकी सहायता हुई या नहीं? अगर आपने फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाया तो बहुत ही सुनहरा मौका है, जल्दी से आप अप्लाई कर दीजिएगा और अपने भविष्य को संवार लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा नए नए अपडेट पाने के लिए।